Kangana Ranaut के थप्पड़ कांड की चर्चा तो थमने का नाम नहीं ले रही है। कहीं ना कहीं से कोई ना कोई इस पर अपनी राय रखता ही जा रहा है। वहीं सोशल मीडिया पर इस मामले को लेकर दो फाड़ हो चुकी है। कुछ लोग कंगना के पक्ष में हैं तो वहीं एक बड़ा तबका कंगना के खिलाफ है और उनको CISF जवान की ये हरकत सही लग रही है। जिन लोगों ने कांस्टेबल की हरकत को सही बताया है, अब Kangana Ranaut ने उनको जमकर लताड़ लगाई है। रिपोर्ट्स की माने तो थप्पड़ कांड के जब महिला कांस्टेबल से पूछा गया कि उन्होंने ऐसा क्यों किया, तो इसके जवाब में उन्होंने कहा, उसने यानी कि कंगना ने कहा कि किसान सौ रुपये के लिए वहाँ बैठा है, तो क्या वो सौ रुपये के लिए वहाँ जाकर बैठेगी? जब उसने ये बयान दिया, मेरी माँ वहाँ बैठी थी और विरोध कर रही थी। अब सोशल मीडिया पर कई लोग और बॉलीवुड के कुछ सेलेब्स भी CISF जवान का समर्थन कर रहे हैं। इस पर कंगना ने अपना रिएक्शन दिया है। Kangana Ranaut ने एक्स पर लिखा, एवरी रेपिस्ट, मर्डरर और thief always have a strong emotional, physical, psychological or financial reason to commit a crime. No crime ever happens without a reason, yet they are convicted and sentenced to jail. If you are alleged with a criminal strong emotional impulse to. Kangana Ranaut ने आगे लिखा, आपको अपनी क्रिमिनल टेंडेंसी पर गहराई से विचार करने की ज़रूरत है। ऐसे लोग खुद को मानसिक रूप से फ्री रखने के लिए योग और ध्यान करें। मेरी सुझाव है कि कृपया आप योग और ध्यान करें, नहीं तो ज़िंदगी बोझिल बन जाएगी। इतनी नाराज़गी, नफरत और जलन ना फैलाएं। आपको बता दें कि बीते दिन मशहूर म्यूजिशियन कंपोजर विशाल ददलानी ने Kangana Ranaut को थप्पड़ मारने वाली महिला कांस्टेबल का समर्थन किया था। उन्होंने कहा था, मैं कभी भी हिंसा का सपोर्ट नहीं करता, लेकिन मैं CISF जवान के गुस्से को समझता हूं। अगर उनके खिलाफ कोई कार्रवाई की जाती है तो मैं ये आश्वस्त करना चाहता हूं कि उनको दूसरी नौकरी मिले। इसके अलावा उन्होंने कंगना का विरोध करते हुए एक और इंस्टा पोस्ट शेयर की थी। उसमें उन्होंने लिखा था, मैं फिर से कह रहा हूं कि अगर कौर को ड्यूटी से हटाया जाता है तो उनका मुझसे संपर्क कराएं। मैं सुनिश्चित करूंगा कि उनको नौकरी मिले। 100 न्यूज़ की रिपोर्ट।